रिसेंटली भाई मैंने brand new Xbox series X खरीदी है करोल बाग से, बट इसकी ना गेम्स मैं सिर्फ एक जी टी ए 5 ही खरीद के लाया, क्योंकि इतनी महंगी गेम हो गई है भाई, मतलब मन सा नहीं करता खरीदने का। ऊपर से जब आपके पास प्ले स्टेशन की ऑलरेडी इतना बड़ा कलेक्शन हो तो फिर xbox की कौन वापस से खरीदेगा, है ना। लेकिन फिर भी मैंने जी टी ए 5 और फीफा 23 खरीद ली, चलो टेस्टिंग हो जाएगी। बट जब मैंने इस पे खेल के देखा ना भाई, तो ग्राफिक्स नेक्स्ट लेवल वाले आ रहे थे, तो मुझे ना मजा आने लग गया प्ले स्टेशन से ज्यादा। ऊपर से xbox का जो कंट्रोलर है वो भी थोड़ा सा ना ऐसे पकड़ने में मस्त है, तो मैं सोच रहा हूँ भाई आज के दिन में ना 300-400 गेम्स खरीद लेते एक साथ xbox की।
समझ रहे हो?
अब आप लोग सोच रहे होंगे भाई 300 गेम्स खरीदने का मतलब है लाखों रुपए खर्चना, लाखों भी क्या 15-20 लाख रुपए कम से कम। तो ऐसा नहीं है भाई, ये 300-400 गेम्स ना मैं केवल और केवल 500 रुपए में खरीद के दिखाऊंगा। जी हाँ भाई, आपने सही सुना, xbox series x की 300 गेम में सिर्फ और सिर्फ 500 रुपए में, यानी कि 1.5 से 2 रुपए की एक गेम पड़ी। और एक बात और बता दूं भाई, पायरेसी की बात मैं नहीं कर रहा यहाँ पे, ना ही मैं इसको जेल ब्रेक करवाने वाला हूं। ओरिजिनल गेम्स खरीदूंगा, ओरिजिनली चलेगी, ऑनलाइन भी चलेगी, ऑफलाइन भी चलेगी, एंड नंबर भी एक्चुअल में 300 गेम्स होने वाली है भाई, सिर्फ और सिर्फ 500 रुपए में। नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस। तो जिनको नहीं समझ आया बता दूं भाई, मैं बात कर रहा हूं xbox के गेम पास की। काफी दिनों से ना आप लोग मुझे कमेंट कर रहे हो कि अनमोल भाई एक बार ना xbox का गेम पास चेक करो, आप पी एस प्लस की मेंबरशिप को भूल ही जाओगे। तो मैंने सोचा भाई ऐसी क्या चीज है xbox game pass में, आज जरा ट्राई करके देखो और आपके सामने भी लेकर आए क्या है उसमें ऐसा। तो चलो फटाफट से अब ना गेमिंग रूम में चलते हैं और देखते हैं क्या क्या चीजें मिलती है हमें xbox game pass में, और क्या पाँच सौ रुपए में एक्चुअल में तीन सौ गेमें मिल रही है या नहीं मिल रही है। एंड सबसे अच्छी बात, ये तीन सौ गेम्स ना आप xbox में तो खेल ही पाओगे, साथ ही साथ में अपने गेमिंग पीसी में भी खेल पाओगे। तो समझ लो पांच सौ रुपए में दो प्लेटफॉर्म की गेम्स मिल गई आपको, वो भी तीन सौ। भाई नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस होने वाला है लग रहा है आज तो, इसलिए देरी नहीं करते। और आप भी भैया सब्सक्राइब बटन दबाने में देर मत करना, वन मिलियन होने वाले अपने। चलो अब चलो जल्दी जल्दी सेटअप करते हैं और खरीदते हैं गेम पास। तो ये देखो भाई, यहाँ पर हमारे पास टोटल दो गेम पास आ रहे हैं। सबसे पहला है game pass for console and second है गेम पास अल्टीमेट। तो पहले यही देखते हैं गेम पास फॉर कंसोल, इसमें क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक महीने का जो है वो थ्री फोर्टी नाइन रुपीज का है एंड यहाँ पे लिखा हुआ है access to over hundred high quality games. जैसे कि मैंने आपको बताया हर महीने कुछ ना कुछ गेम्स नई ऐड होती रहेगी और कभी कभी पुरानी गेम्स में से कुछ कुछ हटती भी रहती है। फिर थर्ड है एक्सक्लूसिव मेंबर डिस्काउंट्स, यानी कि अगर आपके पास ये गेम पास है तो आपको new games पे ना कुछ डिस्काउंट्स भी मिल जाएंगे जो गेम पास में इंक्लूडेड नहीं है। बाकी आप ज्वाइन यहां से कर सकते हो, बट हमें ये नहीं लेना। हम चलते हैं अब गेम पास अल्टीमेट, इसमें देखते हैं क्या क्या है। तो सबसे पहले तो भाई hundreds of high quality games available to play on console and PC. तो मेजर डिफरेंस जो है ना दोनों के बीच में वो ये है कि जो अल्टीमेट वाला है ना वो गेम पास कंसोल में यानी xbox में भी चलेगा एंड साथ ही साथ में अगर आपके पास गेमिंग पीसी है तो उसमें भी चलेगा भाई। तो दोनों डिवाइसेस में आप गेमिंग कर सकते हो एक सब्सक्रिप्शन लेके। जबकि जो नॉर्मल वाला गेम पास था ना उसमें सिर्फ और सिर्फ कंसोल का ही आप गेमिंग कर पाओगे, पीसी में गेम्स नहीं चलेगी। सेकंड है play brand new games on day one. भाई साहब तो मतलब xbox game स्टूडियोज की जितनी भी गेम्स लॉन्च होगी ना वो डे वन में ही आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी अगर आपके पास xbox का अल्टीमेट वाला गेम पास है। थर्ड है includes Xbox live gold to play online multiplayer with friends, deals and नहीं फ्रेंड्स, बेसिकली अगर आपको ऑनलाइन गेमिंग करनी है तो प्ले स्टेशन प्लस में सब्सक्रिप्शन होना ज़रूरी नहीं है, आप कर सकते हो, बट xbox में आपके पास गेम पास होना ज़रूरी है, तभी आप जो है ऑनलाइन गेमिंग कर सकते हो।
अब भूल गया।
तो ये भी आपको फीचर इसमें मिलेगा। फोर्थ है access EA Play top titles from series like FIFA, Battlefield and Star Wars. ओ भाई साहब, ये तो भाई नेक्स्ट लेवल है कि ईए की जितने भी गेम्स लॉन्च हुई ना, फीफा हो गई, क्रिकेट हो गई, वो सब आपको भाई फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी इस गेम पास में खेलने के लिए। फॉर एग्जाम्पल जो क्रिकेट 22 है वही है भाई चार हजार रुपए की, तो सोचो वसूल हो जाएगा पैसा। एंड साथ में जो भी बैटलफील्ड की गेम होएगी, स्टार वॉर्स की होएगी, वो भी आपको सब कुछ फ्री में मिल जाएगी। फिर है अगला enjoy perks, discounts, rewards and more, यानी कि जो भी गेम्स गेम पास में नहीं आपको मिलेगी ना, उन पे भी आपको डिस्काउंट्स मिल जाएंगे। मतलब चार हजार वाली गेम हो सकता है तीन हजार की मिल जाए, ढाई हजार की मिल जाए या हजार में ही मिल जाए, तो वो डिस्काउंट्स भी आप ले पाओगे। मेरे हिसाब से भाई फोर नाइनटी नाइन वाला ही लेना वर्थ इट है। अब इसी को ज्वाइन करते हैं और गेम्स के टाइटल देखेंगे कौन कौन से मिलेंगे। तो अभी ये पासवर्ड पूछ रहा है, यहाँ पे पूछ रहा है कि फोर नाइनटी नाइन पर मंथ है, कंटिन्यू पे करते हैं। चलो जी, फाइनली हमने गेम पास जो है अपना खरीद लिया है। यहाँ पे यहाँ लिखा भी आ गया है welcome to Xbox game pass ultimate. अभी कुछ बड़े टाइटल्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख ही सकते हो भाई, असैसिन्स क्रीड आपको दो पार्ट यहाँ पे मिल जाएंगे। इसके अलावा बैटलफील्ड है भाई, काफी सारी है, देखो लाइन से लगी हुई है, आठ नौ बैटलफील्ड। क्रिकेट 22 भी मिल रही है भाई गेम पास में, वो तेरी, ओहो ये तो सही है भाई, मतलब तीन चार हजार की गेम तो ऐसी मिल गई हमें पांच सौ रुपए के अंदर अंदर। कुछ फिर xbox 360 की भी गेम्स है, आप यहाँ पे देख सकते हो, डेड स्पेस है, इधर भी डेड स्पेस के तीन और पार्ट्स है। अच्छा डेथ लूप भी मिल रही है, सही है भाई, बड़ी बड़ी गेमें भी दे रखी है गेम पास में, ऐसा नहीं है। हालांकि प्ले स्टेशन वालों के पास तो गॉड ऑफ वॉर और स्पाइडरमैन जैसी गेमें हैं, इसमें वैसी गेमें तो नहीं मिलेगी। बट ये देखो द इविल विद इन 2 है, फार क्राई 5 मिल रही है भाई साहब, ओ भाई फीफा 22 भी मिल रही है, हालांकि फीफा 23 नहीं है इसमें। फोर्जा होराइजन 4 एंड 5 दोनों है, गियर ऑफ वॉर है, हिटमैन है, एंड और भी भाई नीचे जाता जा रहा हूं मैं, जाता जा रहा हूँ, बहुत सारी गेम्स है, देख रहे हो, बड़े बड़े टाइटल्स भी है, छोटे छोटे भी है, पुराने टाइटल्स भी है xbox 360 के टाइम के, गोस्ट रैकून है, द वॉकिंग डेड की भी पूरी की पूरी सीरीज है भाई, वॉच डॉग 2 है, एंड यहाँ पे आके खत्म हो गई। तो एक्चुअल में काफी गेम है भाई। देखो ऊपर ना लिखा तो है 100 plus games in the collection, but ये भाई 300 के आसपास तो गेम्स है ही है। अब भाई देखते हैं गेम पास लेने की वजह से हमें डील्स क्या मिल रही है। डील्स का मतलब है जो फ्री गेम्स नहीं है ना, उनमें भी कुछ कुछ डिस्काउंट मिलता है। हाँ भाई मिल तो रहा है, ये देखो सब में लिखा हुआ है minus ten percent, minus twenty percent. Call of Duty Cold War मिल रही है उन्नीस सौ रुपए में भाई साहब, सिक्सटी परसेंट ऑफ। क्रू 2 पे भी काफी अच्छा डिस्काउंट है एट्टी परसेंट का। कॉल ऑफ ड्यूटी वैनगार्ड पे भी फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है। फार क्राई 5 में भी है डिस्काउंट। तो ज्यादा गेमों पे डिस्काउंट नहीं है, बट जिन जिन में भी है ना भाई पचास साठ परसेंट अस्सी परसेंट ऐसे है सीधा। इसके अलावा एक ये पर्क्स का भी है टैब पूरा, इसमें भी देखो काफी सारी चीजें है, क्लेम कर सकते हैं हम इक्कीस पांच तक। तो ये मेंबरशिप वगैरह मिल रही है, स्पेशल गिफ्ट बंडल्स मिल रहे हैं कुछ कुछ गेम्स के। एप्पल Music मिल रहा है तीन महीने के लिए फ्री, डिस्कॉर्ड नाइट्रो मिल रहा है तीन महीने का। तो ये भी सब आपको गेम पास लेने पे सही मिलता है। अच्छा इसके अलावा आपको दिखाता हूँ अब ईए की कौन कौन सी गेमें मिल रही है। वो भाई इसमें भी लंबी चौड़ी लिस्ट है पूरी। फीफा 22 है जैसे कि मैंने बताया, मैडन 23 है, एन एच एल 23 मिल रही है, F one twenty twenty two है, दो चार रेसिंग गेम्स भी है नीचे, बैटल फील्ड है, टाइटन फॉल है, बैटल फील्ड फाइव है, बैटल फील्ड तो एक्चुअल में काफी सारी है, डेड स्पेस थ्री है, बॉक्सिंग की भी है एक दो गेम्स, एनबीए भी है, नीड फॉर स्पीड पे बैक भी मिल रही है, नीड फॉर स्पीड राइवल्स भी मिल रही है भाई साहब। तो अराउंड एट्टी के आसपास ये ई ए के भी टाइटल्स दे रखे हैं इसी गेम पास में। एंड इतना ही नहीं भाई, ये गेम पास को मैं पीसी में भी जो है यूज कर सकता हूँ एंड पीसी में भी ये सारी गेम्स को फ्री में खेल सकता हूँ। तो मतलब एक मेंबरशिप कंसोल में भी चलेगी, पीसी में भी चलेगी, ये चीज अच्छी है। बाकी प्ले स्टेशन वाला ऐसा कुछ नहीं देते, उनकी तो पी एस प्लस की बस प्ले स्टेशन में ही चलेगी, पीसी से कोई मतलब नहीं है। तो सही है यार, मेरे को तो कलेक्शन काफी अच्छा लगा, आप भी देख ही सकते हो, काफी बड़े बड़े टाइटल्स भी है इसमें। एंड मेरे हिसाब से भाई लगभग लगभग तीन सौ से ऊपर गेमें आपको मिल रही है सिर्फ और सिर्फ पांच सौ रुपए में। और क्या चाहिए भाई, मस्त खरीदो और खेलो, इतना मस्त हो जाएगा ना सीन। चलो भाई इस वाली वीडियो के लिए इतना ही था। गेम पास मुझे एक्चुअल में काफी अच्छा लगा भाई, मतलब इतने कम प्राइस में आपको पीसी एंड xbox दोनों के लिए तीन सौ से ऊपर की गेमें मिल रही है। एंड ऑब्वियसली ये नंबर जो है वो घटता बढ़ता रहता है, मतलब नई गेम्स आती रहती है, पुरानी गेम्स कई कई हटती भी रहती है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो अच्छा मुझे फीचर लगा इसका वो ये है कि जो xbox game स्टूडियोज की गेम्स है ना, वो फर्स्ट डे डेट मतलब जिस दिन लॉन्च हो रही है उसी दिन आपको फ्री मिल जाएगी। एंड साथ में ये जो अल्टीमेट वाला प्लान है पांच सौ रुपए में, इसमें आपको भाई ईए की भी सब्सक्रिप्शन मिलती है। तो क्रिकेट, फीफा, एनबीए, एनबीए जो भी ये गेम में आती है स्पोर्ट्स की, ईए जो लॉन्च करता है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इसी में मिल जाएगी। तो ये चीज ना मुझे अच्छी लगी पी एस प्लस के कंपैरिजन में। बाकी जज आप हो, आप बताना कमेंट सेक्शन में आपकी कौन सा फेवरेट है, xbox game pass या फिर प्ले स्टेशन प्लस। बाकी मिलता हूं जी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।